बंदे और रब के दुन में एक अत्यार है वो दिल है कहता है अगर मुझसे रबता करना चाहे तो इस टेलफून को साफ कर ले ना और किसी चीश से तलक नहीं है इस दिल से तलक है इस दिल को साफ कर ले ना अब दिल साफ कैसे होता है अल्ला के जिकर से होता है वो भी दिल जिकर करे तो जिमान से जिमान पाक़ कोगी न दिल से दिल पाक़ को गा न यह वो दिल का जिकर सीखेगा तो उसका दिल पाक हो जाएगा साफ हो जाएगा अगर टेल्फून साथ भी हो ठीक भी पड़ा हो तब भी उसको दो बिजली की तारों की जरूरत है अगर ये साफ हो जाए तब भी इस दुनिया का नजाम बिजली का है उस दुनिया के नजाम नूर का है इस दिल में जरह भी नूर आ जाए जिस तरह लोई को लोई से निस्पत है मकना तीस मामूली सी सुई को दूर से खेंच लेता है तामबे को क्यों निस्पत है निस्पत है न लोई को लोई को खेंचता है इसी तरह जरह से भी नूर आ जाए वो नूर का गोलोई से पहवस्त हो जाती है है आप लोग द्या मंगते हैं कबोल नहीं होती है कबोल नहीं होती तब लृछ हो पास जाते है ना भाई उनका टेलीफून आयositा नहीं है How the dmar कतमीन पता नहीं कब उपर बहजेंगे कब लृभासें देखें ना देखें वलियों के बास کیوں ان کے ٹیلی فون صاحب ہے نا جو بات کرتے ہیں فوراً اوپر پہنچاتی ہے جب اوپر پہنچاتی ہے تو اللہ تعالیٰ قبول کر لیتے ہیں اور یہ جو ٹیلی فون ولیوں میں وہ بھی تمہاری طرح تھے انہوں نے اپنے ٹیلی فونوں کو صاحب کیا تو وہ وہاں پاہ تک پہنچے تم بھی وہاں تک پہنچ سکتے ہو اور جب کوئی ہر شخص اللہ علا کرتا ہے دل سے اللہ علا کرتا ہے तो उसके दिल में अल्ला की महबत पैदा हो जाती है आप किसे भी शख्स को अमरीका में बैटा है आप उसको दिल से याद करें चाली दिल याद करें दिल को दिल से रहा है उसका हत आ जाएगी जब आप अल्ला को दिल से याद करेंगे तो आपके दिल में अल्ला की माबबद पтесь पैदा होजाए गी जब अल्ला की माबद पैदा हो जाएगी तो अल्ला किसी का एसन अपने उपर नहीं लेता है भैई उसके लिए एक नमाज पड़ो दस का सUحब देते हैं एक रिप्याँ खर्च करो दस वापस कर लेता है उससे थोड़ी से महबद करो वो उससे बहुत ज्यादा महबद भी करता है क्योंकि वह इसान झी उसके लेता महबद का बद्मान एड़ा महबद फिर जब वो उसे महबद करता है फिर वो इशक का मैं तर जिते इशक पुचावे उते इमान को भी ख़बर कोई निढ़ें फिर मैं तेरा और तू मेरा तेरा माही तेरा माही मेरा माही तेरा माही अब इसकी इजास्ट भी होती है आप यहां तहज़त पढ़ते रहें शैतान कौने पे ख़ड़ा हसता रहता है क्यों ठकता रहे तेरा दिल तो मेरे हाथ पे जब जी चाहूंगा मोर दियो और तुम्हें एक दिन शिकायत होई मैं बड़ा तहज़त गुजार था मुझे क्या हो गया मैं फर्ज नमाज नहीं पढ़ सकता और शैतान ने दिल मुड दिया जब कोई शिक्स अल्ला को दिल में बसाने कोश़् करता है शैतान सोचता है अगर यह अल्ला इसके दिल में चला गया इसका दिल मनावर हो गया यह तो सारी अमर के लिए मेरे आथों से लिए उसके पास इंदू फाओ जाए हुकम देता है जाओ इसको तबाह करो परबाद करो कुछ भी करो यह अल्ला इसके अंदर ना जाए अगर यह अल्ला इसके अंदर चला गया तो फिर कुछ लोग ऐसे हैं जो अल्ला अल्ला करते हैं उनके दिल पे अल्ला नक्ष हो जाता है फिर कुरान उनके लिए फरमाता है कुछ लोग ऐसे हैं जिनके दिलों पे इमान लिख दिया इमान क्या है यह मौर पॉलीस की लगी हुई है छाबत है पॉलीश वाला ये अल्ला की मौर लगी हुई थाबत है अल्ला वाला कुछ लोग हरो उल्ला लाकरते हैं उनके दिल पे अज़ूर पाक का रोजा मुबारक बस जाता है फिर वो कहीं भी है death में कुछ लोग ऐसे हैं हारुक अल्लाला करते हैं उनके दिल पे खाना काबा आ जा एक दफ़ा मजादत अलफसाने अमत अल्ला ने देगा कि बातनी मखलूक उनको सजदा कर रही है प्रेशान हुए सजदा तो निसान को जायज दी इस्तद्राज तो नहीं हो गया आवाज आई गवराव नहीं ये तुम्हें सजदा नहीं करे वो जो तुमारे अंदर खाना काबा बसके ये उसको सजदा कर रही है जब राव बस्री रहमत उल्ला के दिल पे खाना काबा आया उस काब एको हुकम हुआ जा जा का उसका तवाफ कर रहा और तुझे अबरहिम अलेशलाम ने मनाया इसको तो मैंने नूर से मनाया फिर कुरान में जीद भी फरमाता है हबललवरीद मैं आउनी के शारग के नजदीक हूँ हर आदमी सोचता है नहीं मेरी शारग के भी नजदीक है इसको नहीं में यही कहा था अबललवरीद वो कहते थे तो भी हमारी शारग के नजदीक है न हम शराग पीते हैं कुछ भी करते हैं तो भी हमारे साथ होता है न बई शारग के नजदीक है फिर हमारे हर फैल में तुम साथ है जब तुम हमारे साथ होता है तो प्तूर हम्हारे साथ किताब किस चीज़ का लेगा। नारे तक्वीर नारे रिसाल बनके बस्त मलंग रहेंगे भाहर तेले संग रहेंगे भाहि अगर तू अबल वरीद है तो फिर हमारे साथ ही है तुरे साथ किताब क्या है फिर उन्होंने खौला था नहीं जब फत्वे के जवाब दिया था कि वो उन्हीं के अबल वरीद है जिन लोगों ने उसको अपने अंदर बसा लिया और जिन लोगों ने उसको अपने अंदर बसा लिया उसके लिए तो हदीश है मैं उनकी जबान बन जाता हूं जिससे वो बोलता है मैं उसके हाथ बन जाता हूं जिससे वो पकड़ता है तान स तोचता है इन मरात्म में से कोई मरत्मा लेड़ा ना जाए इंडू-फौज जिन्नाथ की हुकम देता जाओ उसको तुबाग करो अब तुमारे पास तो ही जिन मीनी है जो उनका मकामला करो जहां से इसकी इजास्त होती है अल्लाद ताला उनको भी रह्मानी फौज देता है वो शेतानी फोज तूट पड़ी और वो रहमानी फोज शेतानों पड़ी और वो रहमानी फोज उस वक्त तक तुम्हारा साथ देगी जब तक तुम्हारे अंदर वो रहमान जाग नहीं उटते वो मखलुकें जब तक जाग नहीं उटती फिर तुम बंदा नौज बन गए। गरीब नौज बन गे।। यह इसकी इजाज़त है। आप इसका तरीका भी बताएं। वोट सकता है कुछ आले दिल हो। एक भी आले दिल निकलाया ता हमारा मकसद पूरा हो गया। क्योंकि अगर किसी एक का भी दिल अल्ला के जिकर से धड़के बिमारी से नहीं अल्ला के जिकर से धड़के तो यकीन करो अधर अर्श मौला भी धड़कता है जब अर्श मौला हलता है तो फरिश्टे पूछते हैं ऐ अल्ला ये क्या हो रहा है اللہ تعالیٰ فرماتا میرا عائقہ کی بندہ جس پہ انکار سجدہ ہوا تھا آج وہ نہیں آج اس کے دل میرے ذکر میں مصروف ہے فرشتے کہتے کاش ہم بھی اس طرح کے انسان ہوتے ہمارے اندر بھی ایسا دل ہوتا ہم بھی تیرے عرش کو حلاتے ایک آدمی بھی ایسا نکل آئے تو ہمارے لئے بہت کچھ ہے جو عرش کو حلاتے اور اسی کے لئے علامہ اقبال نے فرمایا محبت مجھے ان جوانوں سے ہے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں اب اس کا طریقہ کیا ہے روزانہ 66 مرتبہ سفید کاغذ پر کالی پنسل سے اللہ لکھیں آپ تھوڑے دن لکھیں گے ایک وقت آئے گا آپ جو کاغذ پہ لکھتے تھے آپ کی آنکھوں پہ تیرنا شروع ہو جائے گا جب آنکھوں پہ تیرنا شروع ہو جائے پھر لکھنا بند کر دیں آنکھوں پہ دل کے اوپر اتارنے کی کوشش کریں اگر اللہ نے چاہا جو کاغذ پہ لکھتے تھے وہ دل پہ لکھا نظر آئے گا اس وقت دل کی دھڑکن تیز ہو جائے گی ٹک ٹک پھر اس کے ساتھ اللہ ملائیں ایک کے ساتھ اللہ ایک کے ساتھ بار بار ایسا کریں گے وہ دل کی دھڑکنیں اللہ میں تبدیل ہو جائیں گے رات کو سونے لگیں انگلی کو کلم خیال کر کے دل کی اوپر اللہ لکھتے لکھتے سو جائیں اسی میں نیند آ جائیں آدھی رات کے وقت اس دنیا میں خاص فرشتے آتے ہیں کرامن کا عطبین سہر آدمی کے بارے میں پوچھتے ہیں بتاؤ اس کا آخری عمر کیا تھا جب یہ سونے لگا تھا پتہ نہیں صبح اس کی جہان ہے یا نہیں یہ عشاء کی نماز پڑھ کے سویا تھا دعا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو خوش رکھے اور یہ دروشی پڑھ کے سویا تھا اللہ تعالیٰ اس کو بھی خوش رکھے اور یہ ایک مسکین کو کھانا کھلا کے سویا تھا اللہ تعالیٰ اس کو بھی خوش رکھے اور یہ اللہ پڑھتے پڑھتے اسی کی مستی میں سو گیا تھا وہ کہتے ہیں خاموش آشتہ بات کرو شاید اس کی یاد میں آنکھ لگ گئی ہو ہو سکتا ہے تمہاری ساری رات اللہ تعالیٰ عبادت میں شامل کر دیں اٹھے ہیں آفس جا رہے ہیں جب تک دل کی دھڑکن سے نہیں ملتا اس کو ذکر خفی کہتے ہیں لوگ خفی کو قلبی سمجھتے ہیں نہیں جب دل کی دھڑکن سے اللہ ملتا ہے وہ ذکرِ قلبی کہلاتا ہے جب تک ذکرِ قلبی نہیں ہوتا ہے ذکرِ خفی کرتے رہے وضو ہو یا نہ ہو دل کا وضو پانی سے نہیں ہوتا ہے سارا دن پانی میں پڑھے رہے ہیں پانی تو دل میں جائے گا نہیں تو وضو کیسے ہوگا جب وہ اللہ کا نور اس دل میں جائے گا وہ اس کو دوہے گا اس کو بولتے ہیں وضو کر لے شوق شرابان دا اور وہ وضو گھڑی گھڑی نہیں کرتے زندگی میں ایک بار ہی کافتی ہے اگر ذکر سے گرمی آئے برداشت کریں تو بہت بہتر ہے اگر برداشت نہ ہو تو دروش ہی پڑھیں دروش ہی اس کو تھنڈا کر دی پھر ذکر کریں کیونکہ کانونِ قدرت ہے گرمی کے بغیر کوئی چیز نہیں پکتی یہ کانونِ قدرت ہی ہے فصل وہ بھی گرمی کے بغیر نہیں پکتا لیکن جب وہ جلنے کو ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے اوپر بارش برساتا ہے گرمیں آنڈی ہے جب جلنے کو ہوتی ہے تو پانی کا چھنٹا مارتے ہیں اور خشبو ہوتی ہے اسی طرح یہ سینہ بھی گرمی کے بغیر نہیں پکتا ہے نا جب یہ اللہ کے نور سے جلنے کو ہوتا ہے پھر دروش ہی پڑھتے ہیں وہ اس کو تھنڈا کر رہے ہیں زبانی باط میں سب سے افضل دروش ہی پہ لیکن جب ذکر قلب اتا ہو جاتا ہے تو دروش ہی اس کا وسیلہ بن جاتا ہے بہت سے لوگ ہوں گے جن کے دل کی دھڑکنیں عمر کی وجہ سے محسوس نہ ہوتی ہوں گے پہلے تو وہ کوشش کریں کہ کسی طریقے سے دل کی دھڑکن ابریں اگر نہیں ابرتی ہے تو پھر وہ سانس کا ذکر کرنا شون کر دیں سانس اندر لیتے وقت اللہ بار ہو سانس تو آیا نہیں چلوہ عبادتی سہی جاں ذکر کے حلقے ہوتے ہیں وہاں جا کے بیٹھیں اللہ ہو کی ضربیں لگائیں یہ اللہ ہو کی ضربیں جو ہیں یہ شور مچانے کے لیے نہیں ہیں اگر آپ صرف ضربیں لگا کے گھر چلے جاتے ہیں تو شور مچا کے آئیں یہ اللہ ہو کی ضربیں زور زور سے اللہ اللہ کرتے ہیں جسم کو اللہ آتے ہیں وہ دل کی دھڑکنیں ابرتی ہیں اس سے جب دل کی دھڑکنیں ابرتی ہیں پھر اس کے ساتھ اللہ اللہ ملاتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ کسانی آدھی ولایت ہے کیوں ولایت ہے वो हल चलाता है हल चलाता है काफी देर तक चलाता रहता है फिर उसका दिल धड़कना शुरू हो जाता है जब दिल धड़कना शुरू हो जाता है अगर उस धड़कना के साथ अल्लाला मलायत वादी वलायत है ना वरना जिस तरह बैल का दिल धड़करा है उसका दिल धड़कर में अगर तू पांच नमाजें पढ़ता है कनात पसंद है तो पांच हजार दफ़ा रोज जिकर कर जे तरीके हैं फकर के अगर तू आलम है इमाम है मक्तिदी पे फजीलत है वो पांच हजार दफ़ा जिकर करता है तू पचीस हजार दफ़ा रोज जिकर कर तब तुझे उस प कि अगर तू मेरा आशिक मैं तेरा आशिक अल्ला ताला फर्माता है जल्दी आम मैं त्यार है यानि वह कोई देर नहीं है वो तरीका भी नहीं है उसके लिए सवालक दफारो जिकर करना पड़ता है तो सवालक दफार जिकर तस्वी से नहीं होता है सांस से नहीं होता है इन दठकर से बनी है यह एम गंटे में 365 तुभा टिक टिक कर लेता है शिक्र से और 10 हो चाटा है गर्मी से ए गंटे में 6000 दफ़ा अल्ला कर सकता है 24 गंटे में सवालक से भी बढ़ जाता है सवालक से आगे कोई अबादत नहीं है आ Ugh जब फता मक्का हुई तो असाहबा कराम के दिल सवाल लग तक पहुंच चुके थे उस वक्ट वो आयत उत्री कि मैंने तुम्हारों के अगले पिछले गुनाव माफ कर दिये वो आयत हर जमाने के लिए है आज के लिए है अगर आज भी किसी का दिल सवाल लग तक पहुंच जाए अल्ला कसम अल्ला ताला उसके अगले पिछले गुनाव माफ कर कोई मसीबत आती है आतल करीमा पराते है सवाल लग दफ़ा पराते है ना अगर कोई शवाल लग दफ़ा लग करता रही तो तो मसीबत ही नहाए इसके लिए ना तुमें बैट करते हैं ना तुमसे कुछ अंदा मांगते हैं उस वक्त तक तुमारा साथ देंगे जब तक तुम बंदा नवाज नहीं बन जाते है बनके मस्त मलंग रहेंगे दुन्या वाले दंग रहेंगे जनके मुर्शद हैं जब जोहरी बन गए तो अपने मुर्शदों को पैचान लेंगे जब पैचान लेंगे तो हटी जाएंगे ना खुद भूदी तो जो बैत नहीं हैं तो फिर जब वो जोहरी बने तो उनको कोई मर्दे कामन मिलेगा तो वली ही मिलेगा ना इसके लिए जिकर लें और अपनी किस्बत आजमें अगर जिकर चल पड़ा तो दुआ दे देना और क्या दोगे अगर जिकर नहीं चला तो दो चार पांच शी दिन मैंने करी उसका स्वाब तो मिल जाएगा ना वो दुराएगा नहीं जाएगा ना इसके लिए मेरे खल में एक और बात बता दूँ इसके लिए दिल का साफ होना जरूरी है अगर दिल में जरा भी बात हो तो ये जिकर फिर नहीं चल सकते हैं दिल की सफाई क्या है कि हमने एक रूहानी सफर लिखी थी कुछ जिंदगी के वाकियात कुछ खाबों के वाकियात बहुत से उलमा हैं जो हमारे हक में बहुत से उलमा हैं जो बिलकल हमारे दुश्मन हैं वो जो आलमे सू किसम के लोग है ना वो तो हम पंजाब गैद कहने हम तुम्हारी टांगे तोड़ेंगे गराए तो तो वो जो आलमे हक है ना वो तो सीने से लगाते हैं बड़ा अच्छा काम करके आए हैं उन आलमे सू को अपनी रोटिया नदर आती हैं अब तो कम हो जाएंगी मरीद भी उनके इदर आ रहे हैं उन्होंने क्या किया खाबों को जहर में तब्दील किया और सत्रों को आगे पीछे करके उसके पर फत्वे लगा दिये हम जिदर जाते हैं वो फत्वे आगे पहुँचे हुए होते हैं फिर लोगों कहते हैं बेतर है कि तुम रुहानी सफर खुद ही पढ़ो फिर निसाफ करो फिर वो लोग रुहानी सफर पढ़ते हैं पिर उन उल्माँ से कहते हैं, एनमें तो ऐसी चीज नहीं है, जो तुमने फत्वे लगा दिये, फिर वो कहते हैं, दरसल बात ये ये दूसरा एडिशन है, वो पहला एडिशन ने शुपा लिया है, और हम कहते हैं, को पहला एडिशन तुम्हारे पास तो होगा ना, जिससे त के ओपर जारू फिर नहीं कोईश करते हैं बेशेक उनका जारू जबानी लोगों के ओपर फिर सकता है लेकर वो जो दिल वाले हैं उनका जारू कभी दिल पर नहीं जा सके जब दिल पर जारू नहीं जा सके दा तो हम तो देख रहे हैं उनकी मुखालफत के बावजूद और और निकलती रहेंगे जिकर लेना जाएंगे उनको बलाएं किसमता थाज़ा सामई इकराम वो हदराइग जो जिकर कल्ब की इजादत लेना चाहें बैत नहीं होती चंदा नहीं लिया जाता मीरास रसूल इसमे जात अल्ला का इल्मी और रूहनी इजन दिया जाता है जिस से आ आप मजाराथ पे जाएं हरी चातरों के बजाए साहीब मजार का दीदार करें दिल की आँखों के लिए मीरास रसूल के लिए जो जिकर कल्ब लेना चाहें वो एक सीड़ी से आएं और दूसरी सीड़ी से उतर जाएं हासल कीजDet ताके रूहानियत की मालूमات हो सके विलायत क्या है फेंदानِ रसूबश क्या है आप जानिये या आप पर फर्ज एंड है हम तरक्ि दुनिया के लिए लिट्रेचर परते हैं क्या बहतर नहीं तरक्य दीन के लिए, गुर्ब रसूल के लिए, किसी ऐसी किताब को भी ठामा जाए, किसी ऐसी तालीम के करीब आया जाए, जो हमारे दिल को मदीना बना दे इसमे जात अल्लाह का नाम पूरी काइनात का हासिल है अल्लाह का नाम हासिल कीजे कागस पे लिखा हुआ अल्लाह इसमे जात का फैद नहीं दे सकता मगर दिल पे लिखा हुआ इसमे जात अल्लाह आपको मतीना से करीब कर देगा लाखों सरहदों को दिल के फासले खतम कर देंगे ये दौलत ए उसमा हर शख्स के लिए हैं अमीर गरीब काला गोरा सरकारी गेर सरकारी अफसर पुलिस रफॉज गरीब और अमीर किसी के लिए इमत्यास नहीं अल्ला ने हर एक को दिल दिया है बातिनी दौलत दी है इसको यूटॉलाइस कीजे इसको इस्तेमाल में लाइए इसमे जात अल्ला किसी से लिखवाएं हम नहीं कहते या आएं लेकिन अगर आप उमर खपा चुके इसका रास किसी ने ना बताया तो फिर उससे करीब आजाएं जो आपको ये रास बता रहा है उससे इसमे जात लीजे जो इसमे जात बाट रहा है ये काईनात का ताज है इसमे जात का आजनात का हासिल है इसमे जात मीरा से रसूल है इसमे जात रास्ता है काबा का इसमे जात रास्ता है मदीने का इसमे जात रास्ता है जात रसूल का इसमे जात रास्ता है जात खुदा का लेकिन ये शाहरा ये वली के बगएर नहीं मिलता किसी वली की तवज्जों के बगएर नहीं मिला करता आईए और हासल कीजे जो चीज़ कियामत तक की मश्च से हासिल नहो वली की नजर से मिला करती है और वही चीज़ इसम जाद अल्ला है अल्ला हूँ पढ़ते पढ़ते यहां से गुजरिये शाह साथ का कल होने वाला प्रोग्राम मलीर में मिनार एमूर कानफरंस कैंसिल है कल शाह साथ अंजमन के दफ्तर में मरीज हज़रात के लिए बाद असर और जिक्र कल्ब के लिए बाद मगरिब तश्रीफ फर्मा होंगे अड्रेस के लिए अंजमन के लिटरेचर इस्ताल पर और नीचे तक्सीम हो रहा है वो लेकर जाए अजमन के लिए अल्लहू परते परते गुजरिये अल्लहू परते परते गुजरिये ये मकाम बड़ी पाक बारगा है ये मकाम मेरा से रसूल की तखसीम का है दिल रो उटता है जब माशरे की خसथा हालत देखते हैं इसलिए कि लोग नहीं जानते इसमे जात है क्या लोगों को नहीं बताया गया कि मेरा से रसूल क्या है आप खुदा को किताब में ढून रहे हैं खुदा तो दिल से मिलेगा लिल्ला अपने दिल को जानवरों की तरह दिल न रहने दीजे अपने दिलों को मुमिन का दिल बनाईए खुदा का अर्श बनाईए अपने दिल को मदीना बनाईए जबान के मदीने के नारे आपको दिल मदीना नहीं बना सकते मदीने वाले का फैंज इसमे जात है इसमे जात आपके दिल को मदीना बनाएगा इसमे जात के हुजूल के लिए सफर कीजे एक हजार साल तक चलना पड़े इसमे जात के हासल करने के लिए तो एक हजार साल का सफर वाजब है के करें वहां तक पोँचें जाएं इसमे जाद तक्सीम हो रहा है अब्लाइ करें मुलाइ करें तेरे प्यारे मह्मुव स.W.C. के धिक्रिबाद को और उसके तब्दियू करने के लिए यालाबा अचिपाव ए मुलाइ करें हमारी इसमेहिखल को बिबारगा में गबने खाको फर्माँ मुलाइ करें यहाब अभर तुक किज भी पेयान किया है यो या ला अबने प्यारे मैभूब के सत्के और वस्धिक्ष के अब दिलशे था कहने की तुफिकित दा परब देहो या लग WAS किरुम। पर दिल हमने तुफिकत दा परर्मा जाताए या लगा हर मुस्लमान, हर मॉम्न को जिकर औ उसकार करने की तुफिकत दा Wish ओंला। इसली को अलएकोट अंहिते दो हुआ हुआ हे, प양िते हो निम्हारु को आर्रीक महिटें अरहें then Ia का उन्हार आर्ने इनम्हों सनुनुनुनी आली सिर्फेशे मितैबाए लुए अ наिकर मुप्शर ओर लिंदे आर्भ वजिए लुए कि अचल आप एंगार्ब कर कि पूल्आ मैं इसे कून सलेम इनलाम। ने रब आलमिन भी एला इा इन अधान आपक एला इन आ आपके एल्लागार G मैं आ इन आपका शचरदारी ओद आपको यूर मां इसे फूर्श आपको ऊपने शर्राइब का लिजार का इन शर्डगते बिल झाल झाल